Hello everyone, welcome to Myacademy. इस video में हम Multiplexer के GATE में पूछे हुए क्वेश्चन को डिस्कस कर रहे हैं, यानी प्रीवियस ईयर के जितने भी GATE में क्वेश्चन है उसको डिस्कस कर रहे हैं हम। हमने थ्योरेटिकल पार्ट और mux as universal logic gates और जो बेसिक थे two into one mux, four into one mux, वो सारे चीज़ें हमने डिस्कस कर दिया है प्रीवियस लेक्चर में। और इस लेक्चर में, प्रीवियस तीन लेक्चर में अगर आपने वो तीनों लेक्चर नहीं देखा है तो आप उसे जरूर देख लीजिए। और इस लेक्चर में हम क्वेश्चन ही सिर्फ डिस्कस करेंगे। तो चलिए सबसे पहला क्वेश्चन देते हैं, कंसीडर करते हैं डिटरमाइन। ये आपका क्वेश्चन दिया हुआ है कि मिनिमाइज लॉजिक एक्सप्रेशन और आपको मक्स दे दिया गया है। तो सबसे पहले आप मक्स का आउटपुट निकालिए, उस आउटपुट का आप मिनिमाइज कीजिए। आप मिनिमाइजेशन आप सिंपल मेथड से भी कर सकते हैं और आप के मैप का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। के मैप ज़्यादा सिंपल होता है क्योंकि उसे ईजिली निकल जाता है, तो हम के मैप का यूज करके हम इसको निकालेंगे। तो देखिए, अगर आपने जीरो जीरो इनपुट दिया तो यानी ए बार बी दिया, ए बार और बी बार इनपुट दिया, चार इनपुट कंडीशन बनेंगे zero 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 one one zero one one, ये कंट्रोल यूनिट चार बनेंगे बेसिकली, इनपुट ही मैं बोल दिया। तो ये जीरो जीरो और आपको सी से मल्टीप्लाई हो जाएगा फर्स्ट बार, तो Y input is equal to A bar B bar and C plus second में ए बार बी और आपका वन मिलेगा तो वन ऐसे ही रहेगा। थर्ड में आपको जीरो मिलेगा, जीरो है इनपुट कंसीडर करेगा थर्ड कंट्रोल यूनिट पे, तो जीरो से मल्टीप्लाई हो जाएगा इसलिए जीरो हो जाएगा, हम यहाँ पे लिख नहीं रहे हैं। और फोर्थ में आपका वन और वन पे यानी ए बी पे सी बार मिलेगा, ए बी सी बार मिलेगा। अब इसमें आप इसको आप अब के मैप से मिनिमाइज कर लीजिए इसको। तो के मैप आपको पता होना चाहिए कैसे ड्रॉ करते हैं। के मैप आपको तुरंत वीडियो मिल जाएगा Myacademy पे, आप देख लीजिएगा। जैसे ये ए बार होता है, ये ए होता है, ये जीरो जीरो, ये जीरो वन, ये वन वन, वन जीरो को रिप्रेजेंट करता है, ये ए और ये बी सी को रिप्रेजेंट करता है। तो यहाँ पे देखिए ए बार बी बार और सी, तो यहाँ पे होता है बी बार सी बार, ये होता है बी बार सी, ये होता है बी सी और ये होता है बी सी बार, यानी जीरो है तो उस बार हो जाएगा, वन है तो सिंपल बी होगा। तो यहाँ पे देखिए ए बार यानी इस लाइन में बी बार और सी किसमें है, बी बार सी इसमें है, तो वन यहाँ लिख लीजिए। और सेकंड में देखिए ए बार बी, ए बार इस लाइन में और बी किस पे है, बी सिर्फ बी, बी है इस पे और बी इसमें भी है, तो इस पे भी आप लिख लीजिए वन वन। उसके बाद आ, इसमें सी नहीं है तो इसलिए दोनों में हम लिखे हैं क्योंकि बी बार बी इसमें भी है, बी इसमें भी है और ए बार तो इसमें पूरे में है ऐसे वर्टिकली, और ए बी सी बार, तो ए इस लाइन में होगा जरूर और बी सी बार ढूंढ लीजिए कहाँ है। देखिए ए बी सी बार यहाँ है तो वन यहाँ ले लीजिए। तो यहाँ पे ग्रुप बनेगा दो का यहाँ पे और दो का यहाँ का, ठीक। और आपको इस ये ग्रुप क्यों नहीं बनेगा ये मैं आपको के मैप में पूरा डिटेल में बताऊंगा।
और यहाँ पे मिनिमम हमें बनाना होता है ग्रुप टू का बनता है, फोर का बनता है और एट का बनता है। तो एज ए टू के पावर में चलता है, टू के पावर वन, टू के पावर टू, ऐसे ग्रुप बनते हैं। आपको वन का ग्रुप या थ्री का ग्रुप नहीं बनता है कभी भी, ठीक। और वो चीज़ें हम बाद में सभी डिस्कस करेंगे, अभी बस ये समझ लीजिए कि इसको आप मिनिमाइज कर लिए तो यहाँ से जो कॉमन आपका आएगा वो क्या होगा, इसके कॉमन में मतलब ये इसका टर्म ए बार आएगा और यहाँ से इन दोनों का कॉमन क्या है, सी है। तो यहाँ से बी, ये ये बेसिकली बी बार सी और बी सी आएगा ऐड में, लेकिन क्या होगा अगर आप इसे ऐड करें और यहाँ से सी कॉमन ले ले तो बी बी बार वन हो जाता है, इसलिए सिर्फ यहाँ पे सी हो जाएगा और यहाँ भी ए प्लस ए बार वन हो जाएगा, सिर्फ ये हो जाएगा बी सी बार। तो ये आपका आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये है आपका फोर इंटू वन mux Y और यहाँ पे इनपुट अप्लाई है, एक इनपुट अप्लाई है सी बार, यहाँ पे सी और कंट्रोल यूनिट आपका है ए और बी। इसको मिनिमाइज करना है आपको लॉजिक एक्सप्रेशन को प्रीवियस जैसे ही क्वेश्चन में। तो ये बेसिक क्वेश्चन है, कुछ मैं डिस्कस कर देता हूँ। तो देखिए ए बार बी बार अगर हम कंसीडर करेंगे तो फर्स्ट इनपुट को सेलेक्ट करेगा और फर्स्ट इनपुट है सी बार, तो यानी A bar B bar plus into C bar plus अगर हम जीरो जीरो ले लिए, अब जीरो वन लेंगे यानी ए बार बी और बी, ए बार बी ले लिए तो हमारा सेकेंड इनपुट सेलेक्ट करेगा, यानी सेकेंड इनपुट सी बार है तो ये सी बार हो जाएगा। यहाँ पे दोनों आई नॉट या आई वन के जगह पे ये सी बार ही इनपुट के रूप में है। थर्ड में हम लेंगे वन जीरो कंट्रोल यूनिट को, तो कंट्रोल सिग्नल वन जीरो लेंगे तो यानी ए बी बार, तो यहाँ पे सी कंसीडर हो जाएगा और प्लस फिर ए बी सी हो जाएगा। इसको आप कॉमन ले लीजिए, इसमें से इसमें इसमें कॉमन देख लीजिए क्या क्या आ रहा है, ए सी आ रहा है, A bar C bar common ले लीजिएगा तो बी और प्लस बी बार वन हो जाएगा, तो इसलिए इसको लिखने का कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे ए बी कम ए सी कॉमन ले लीजिए और ये आपको पता है ये ए एक्सनॉर एक्सनॉर का एक्सप्रेशन है, ये ये आउटपुट आएगा एक्सनॉर, यानी कि ये जो मक्स है एक्सनॉर गेट को फ्लो कर रहा है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए ये मल्टी फोर इंटू वन multiplexer है, चार इनपुट दिए हुए हैं, एक को ग्राउंड किया गया है और थ्री को वीसीसी दिया हुआ है। और Digital Electronics में वीसीसी का मतलब होता है वन, आपको पता है, यानी हाई, हाई मीन्स वन।
और लो मीन्स जीरो। ये Digital Electronics का स्टैंडर्ड चीज़ें हैं कि वन मीन्स हाई इनपुट यानी वीसीसी। तो इसका आउटपुट आपको निकालना है, एफ की वैल्यू क्या होगी। तो आप यहाँ पे कंसीडर कीजिए जीरो जीरो आपने ले लिया, जीरो वन कंट्रोल सिग्नल ले लिया और वन जीरो वन वन। अगर आपने फोर्थ की बात करें ग्राउंडेड है यानी यहाँ इनपुट जीरो है, तो ये ये कंडीशन लेने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि अगर एक्स वाई और जीरो से गुना करेंगे तो जीरो ही आ जाएगा। ये तीनों कंडीशन आप ले लीजिए, यानी X bar Y bar plus one multiplication करने का कोई जरूरत नहीं है, वी सी सी वन है तो। उसके बाद एक्स बार वाई और प्लस एक्स वाई बार। अब यहाँ पे इसमें से क्या कीजिए आप, एक्स कॉमन, हाँ यहाँ से एक्स बार कॉमन कर लीजिए और इसमें से वाई बार कॉमन कर लीजिए, तो X bar plus Y bar आ जाएगा यहाँ से कॉमन। सॉरी यहाँ से क्या कीजिए आप, देखिए इसमें से एक्स बार कॉमन ले लीजिए तो ये हो जाएगा वाई प्लस वाई बार, और फिर इसमें से वाई बार कॉमन ले लीजिए, वाई बार, तो हो जाएगा एक्स बार प्लस एक्स। तो ये पता है एक्स वाई एक्स वाई और वाई बार वन हो जाता है, तो यहाँ एक्स बार आ जाएगा, यहाँ से वाई बार मिल जाएगा, ये आपका हो जाएगा आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जो आपका प्रीवियस से प्रीवियस क्वेश्चन था वो उन्नीस सौ बानवे का GATE का एक नंबर को पूछा क्वेश्चन पूछा हुआ था। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन आपको GATE 2002 में पूछा हुआ है, दो मार्क्स में क्वेश्चन पूछा गया था और इसमें आ, कुछ इन्फॉर्मेशन दिए हुए थे कि एक टीटीएल लॉजिक सर्किट है। TTL means the floating input एक नहीं दिया रहता है, वो फ्लोटिंग इनपुट टीटीएल सर्किट में वन होता है और ईसीएल सर्किट अगर हो तो जीरो हो जाता है। तो ये एक और ये और गेट है, सॉरी सिंपल और गेट है, और और गेट दोनों इनपुट को ऐड कर देता है तो वन प्लस सी वन होता है, यानी कि ये जो आपका थर्ड कंट्रोल यूनिट है हमेशा वन रहेगा और सेकेंड बी और थर्ड वन है, ये है। तो ये तीनों आपका कंट्रोल यूनिट है। ये आठ आपका इनपुट है और एक इनपुट आपको ये जीरो है बेसिकली, ये जीरो से एक कनेक्ट है इनपुट, और जहां जहां ये कनेक्शन है उसको मैंने यहाँ पे डार्क कर दिया है। और एक जो यहाँ इनपुट है वो यहाँ से कनेक्ट है और यहाँ कनेक्ट है और यहाँ कनेक्ट है एस एक्स जीरो और एक्स फोर एक्स थ्री और एक्स फाइव पे और एक्स सिक्स पे। तो इसको आपका आउटपुट बताना है और चार ऑप्शन आपको इसमें गिवन थे। फर्स्ट ऑप्शन है ए एक्स और बी, सेकेंड है ए एक्स और बी का होल बार यानी ए एक्स नॉर सी, और डी है सी बार ए एक्स और बी का होल बार और प्लस सी ए एक्स और बी। ये आपका थर्ड है इनडिटर्मिना इन इनडिटरमाइन, ठीक। तो इसे आप सोल्व कर दीजिए इजीली। ये क्वेश्चन थोड़ी सी लग रहा है लेंदी, लेकिन ये बहुत इजी है। तो देखिए सबसे पहले आप क्या कीजिए, आपको पता है कि एक आपका कंट्रोल यूनिट जो है हमेशा रहेगा वन। तो ये है आपका एस टू, ये है एस वन, ये है एस जीरो। तो यहाँ से S two, S one, S zero, यहाँ हमेशा ये वन रहेगा।
और आपको पता है कब कब आपका सिग्नल अगर लो रहेगा, जीरो होगा ये इनपुट सिग्नल, उस समय आपका कंट्रोल यूनिट कुछ भी जिस पे रहेगा वो तो जीरो हो जाएगा। यानी अगर कंट्रोल यूनिट मान लीजिए ये वन वन होगा, ए बी यानी कि एस वन और एस नॉट, ये वन वन हुआ, अगर सपोज कीजिए वन वन हो गया तो वन वन पे क्या आएगा, सेवन पे आएगा, और सेवन क्या है, जीरो से कनेक्ट है, तो ये यानी आपका आउटपुट यहाँ पर अगर कंसिडर करते हैं तो ये जीरो हो जाएगा। तो सिर्फ जी आपका आउटपुट कितने पे वेरी करेगा, जिसपे इनपुट वन है। तो एक यहाँ है, एक यहाँ है और एक यहाँ है और एक यहाँ है, चार पे आपका इनपुट हाई है, इसका कारण चार पे आपका जो आउटपुट होगा वो उसका आउटपुट का एक्सप्रेशन आएगा और सब पे आ जाएगा जीरो। तो फर्स्ट लेते हैं जीरो वन। देखिए ये आपका हो जाएगा जीरो वन पे इनपुट अगर आप बी को, तो यहाँ पे देखिए आपका फाइव पर एक आपको सिक्स पर और दूसरा फाइव फाइव जो है इस पे आउटपुट है हाई, तो आउटपुट फाइव पर हाई है तो यानी कि यहाँ पे जीरो वन ले लीजिएगा कंट्रोल यूनिट, तो ये हो जाएगा आपका फोर इन फाइव, यहाँ पे मिल जाएगा आपको एक हाई। और आप यहाँ पे दूसरा देखेंगे तो ये है थर्ड पे हाई है, यहाँ पे थर्ड से वन से कनेक्ट है। तो थर्ड के लिए आपको करना क्या होगा कि यहाँ पे आप लेंगे जीरो और वन। मैं आपको यहाँ पे सभी केसेस एक एक करके डिस्कस कर देता हूँ ताकि कंफ्यूजन ना हो जाए आपको, ठीक। तो देखिए एक तो इन एस वन जो हो, एस टू होगा वो हमेशा वन होगा, एक कंडीशन बनेगा जीरो जीरो का, एक कंडीशन बनेगा जीरो वन का, एक बनेगा वन जीरो का, एक बनेगा वन वन का, चार आपका कंडीशन बन रहा है यहाँ पे। और आपका आउटपुट देखिए जीरो जीरो लेते हैं अगर आप, तो यानी वन जीरो जीरो, तो वन जीरो जीरो पे ये सीधे सेलेक्ट होगा फोर्थ नंबर, और फोर्थ नंबर किससे कनेक्ट है, जीरो से, तो आउटपुट मिल जाएगा आपको जीरो, ठीक। नेक्स्ट है अगर हमने लिया वन जीरो वन, यानी ये हो गया five number control unit control signal, और फाइव पर आउटपुट है हाई, तो इसलिए हो जाएगा हाई। उसके बाद लेते हैं वन वन जीरो यानी सिक्स, और सिक्स पे आउटपुट है आपका हाई से वन से कनेक्ट है तो आउटपुट मिलेगा हाई, यानी मिल जाएगा आपको वन। और उसके बाद लेते हैं वन वन यानी सेवन, तो मिल जाएगा आपका आउटपुट जीरो। अब आपका आउटपुट का लॉजिक एक्सप्रेशन जो है उसके लिख लीजिए यहाँ पे। तो यहाँ पे दो पर आउटपुट हाई है, यानी कि ये तो वन वन ही है, तो एक बार बी बार ए है और दूसरा है बी ए बार, यानी कि ए बार बी और ए बी बार, ये है ए एक्स और बी का आउटपुट, और ये ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है, तो इसका आंसर ए हो जाएगा आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए ये क्वेश्चन आपको दिया हुआ है दो हज़ार पाँच में पूछा हुआ था GATE में, और आपको यहाँ ए इनपुट दिया हुआ है, यहाँ जीरो दिया हुआ है, यहाँ पे एनेबल यानी ये एक कंट्रोल सिग्नल है, और यहाँ पे सी, सी बार और बी कंट्रोल यूनिट है, और एफ का वैल्यू पूछा है, एफ इक्वल टू क्या होगा। तो सबसे पहले मैं बता दूं आपको, आ, इसका आउटपुट सीधे निकाल लीजिए और उसके बाद ई का वैल्यू इस यहाँ भी ई होगा, यानी ई का बाद में निकाल के उसको पुट कर दीजिएगा। तो जिस देखिए ये एफ है, तो एफ का आउटपुट क्या होगा ये देखना है अगर, तो सबसे पहले देखिए अगर आपने कंट्रोल यूनिट ई कुछ भी जीरो देते हैं फर्स्ट बार, यानी ई बार देते हैं और इसको जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो हो जाएगा, और अगर वन देते हैं यानी डायरेक्ट ई देते हैं इनपुट, तो ई और ए का मल्टीप्लीकेशन हो जाएगा, यानी आपका आउटपुट होगा ए ई। अब हमें ई नहीं पता है अभी क्या है, ई का वैल्यू यहाँ से हम निकाल लेंगे। कैसे, अगर हमने बी बार दिया यानी कंट्रोल यूनिट जीरो दिया यानी बी बार दिया तो ये सी से मल्टीप्लीकेशन हो जाएगा, ये यहाँ निकाल लीजिए, तो सी से मल्टीप्लीकेशन हो जाएगा तो बी बार इंटू सी हो जाएगा। और सेकंड में अगर हमने बी कंट्रोल यूनिट वन दिया कंट्रोल सिग्नल, तो आपको बी सीधे और वो सी से सी बार से मल्टीप्लीकेशन हो जाएगा। तो ये देखिए आप यहाँ से एक चीज देखिए, ई इक्वल टू आ गया आपको बी सी का बार, यानी कि आ गया बी एक्स और सी, और इसे आप मल्टीप्लीकेशन कर दीजिए, सॉरी यहाँ मत कीजिए आप, अगर आपको एफ का वैल्यू चाहिए तो सीधे आप A multiplication of B X और सी कर दीजिए, या आप इसमें इस इसमें सीधे इसमें मल्टीप्लीकेशन कर दीजिए तो A B bar C plus A B C bar, ये आपका रहा आंसर। ये GATE दो हज़ार पाँच का एक तीस सेकंड में क्वेश्चन बन जाएगा आपको ये, अगर आपको प्रैक्टिस है तो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इस ये क्वेश्चन GATE दो हज़ार सात में पूछा हुआ था टू मार्क्स में, और आपको पूछा है y का वैल्यू क्या होगा। सबसे पहले आप ये आपका कंट्रोल यूनिट एस वन जो है कंट्रोल सिग्नल और एस नॉट जो है कंट्रोल सिग्नल, ये सी है, और यहाँ पे इसका फर्स्ट Multiplexer का यानी फोर इंटू वन मक्स है, ये ये भी फोर इंटू वन मक्स है, इसका आउटपुट है। तो फोर इंटू वन मक्स इसका सबसे पहले वाई डैश हम मान लेते हैं और वाई डैश का सबसे पहले आउटपुट निकाल लेते हैं, यानी कि ये वाई डैश एस वन के इक्वल होगा। तो सीधे आप एस वन कंट्रोल सिग्नल को ले लीजिए। यहाँ पे अगर आप जीरो जीरो देते हैं वो जीरो से मल्टीप्लीकेशन होगा तो जीरो हो जाएगा, कोई मतलब नहीं है। तो आप यहाँ से ए बार बी दे दीजिए और ए बी बार, तो आ, ये कंट्रोल सिग्नल इन इन के लिए अप्लीकेबल होगा कंट्रोल सिग्नल, और ये आपका इससे ए वन वन से मल्टीप्लीकेशन हो जाएगा तो आपका एस वन आ जाएगा A bar B plus A B bar, ये आ गया आपका एस वन। अब सेकेंड में क्या कीजिए, वाई अगर आपको फाइंड आउट करना है तो फर्स्ट में क्या इनपुट देंगे हम, जीरो जीरो, तो जीरो जीरो इनपुट देंगे तो ये फर्स्ट इनपुट को कंसीडर करेगा, तो जीरो जीरो कंट्रोल सिग्नल देने का आ, कोई मतलब नहीं है क्योंकि जीरो से मल्टीप्लीकेशन होगा वो जीरो हो जाएगा। हम जीरो वन देते हैं और उसके बाद वन जीरो वन वन देंगे तो फिर ये जीरो से मल्टीप्लीकेशन हो जाएगा I three पे, तो ये ये भी नहीं देंगे और ये भी नहीं इस कंट्रोल सिग्नल देंगे।
बस हम ये ये दोनों दे देंगे। तो ये दोनों सिग्नल देंगे तो y इक्वल टू आप S1 के फॉर्म में ही पहले लिख लेते हैं, ये S नॉट तो C है, तो आपका आ जाएगा S one S naught plus S one S naught, और इसमें आ जाएगा इस पे बार और इसमें आ जाएगा इस पे बार। अब आप यहाँ से S1 और S नॉट का वैल्यू पुट कर दीजिए। अब S नॉट का वैल्यू आपको पता है C है और S1 का वैल्यू ये है, तो ये है एक्सॉर गेट। अगर एक्सॉर गेट को बार कीजिएगा तो ये बदल जाएगा आपका एक्स नॉर गेट में और ये C से मल्टीप्लीकेशन हो जाएगा, प्लस S1 को XOR gate as it is रहने दीजिए और C से मल्टीप्लीकेशन, C बार से मल्टीप्लीकेशन कर दीजिए। और आपको ये पता होना चाहिए कि ए एक्स नॉर ए बी आ गया यहाँ पे और दूसरा आ गया यहाँ पे आपका ए एक्स और बी और सी बार। इसको आप फाइनल मल्टीप्लीकेशन करेंगे और जब आप देखेंगे कि फाइनल आउटपुट क्या आ रहा है तो वो जो आता है आपका उसमें चार ऑप्शन थे, इसको सॉल्यूशन कीजिएगा तो ए बी सी का bar plus A bar B C bar plus A B C का बार प्लस ए बी सी। ये आपको एक्सपेंड एक्सपेंड करने आना चाहिए और ये आ, मैंने आपको बता दूंगा मैं अगर आपको नहीं आता है तो। और ये रहा आपका GATE 2007 का क्वेश्चन। और क्वेश्चन देखते हैं, जल्दी जल्दी हम निकाल रहे हैं क्वेश्चन करके, अगर आपको कोई दिक्कत हो तो बाद में भी पूछ सकते हैं। एक क्वेश्चन और लेते हैं GATE का। ये आपका फोर इंटू वन मार्क्स है, इस पर पी इनपुट अप्लाई किया गया है, इस पर एक नॉट गेट अप्लाई है, पी एंड क्यू और सेकंड है पी और थर्ड पर और गेट अप्लाई किया गया है और इनपुट है आपका पी और क्यू बार, आउटपुट वाई है और इनपुट आर एस है। तो सिंपल आपको पता है कंट्रोल सिग्नल आपको आर एस है, तो वही सेम प्रोसेस करते जाना है। जीरो जीरो आर बार और एस बार लेके पी से मल्टीप्लीकेशन कर दीजिए, R bar S bar P plus ये दोनों मल्टीप्लीकेशन है तो फिर ये zero one input control signal लीजिए और कंट्रोल सिग्नल लीजिएगा तो आपको सेकंड इनपुट को ये आई आई नॉट, ए आई वन है, ए आई टू है, ए आई थ्री है, तो ये आई वन को सेलेक्ट करेगा। उस केस में पी और क्यू मल्टीप्लीकेशन में होगा और होगा और पी क्यू और ये हो जाएगा आर बार एस, ऐसे ही चारों पी है और ये हो जाएगा आपको आर एस सेकेंड में आर के बार और ये हो जाएगा पी, पी सीधे मल्टीप्लीकेशन हो जाएगा और यहाँ आ जाएगा R S into P plus Q, ये और गेट से ऐड है तो इसको इसको इम्प्लीमेंटेशन ये आउटपुट आ गया आपका, इसको यहाँ मल्टीप्लीकेशन कर दीजिएगा और इसमें चार ऑप्शन दिए हुए थे, एक आंसर मैच कर जाएगा, ये आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
ये आपका क्वेश्चन पूछा गया था GATE 2014 में, और ये आपका वन मार्क्स का सेट नंबर थर्ड में पूछा गया था। ये भी मक्स का क्वेश्चन है। मक्स का रिप्रेजेंटेशन मैंने आपको फर्स्ट लेक्चर में बताया था कि ऐसे भी होता है। ये टू इंटू वन मक्स है, यानी दो इनपुट है और एक एस है। यहाँ पे डब्ल्यू इनपुट है तो यहाँ पे नॉट गेट लगा हुआ है तो यहाँ डब्ल्यू बार है। और इसका सबसे पहले आप मान लीजिए यहाँ पे पी आउटपुट है फर्स्ट मक्स का, पी इक्वल टू निकाल लीजिए S S one bar W और प्लस एस डब्ल्यू बार, ये हो गया आपका पी का वैल्यू। और पी का जो आपका यहाँ पे ये एक्स और गेट को रिप्रेजेंट कर रहा है, क्योंकि आपको पता है ए बार बी और प्लस बी ए बार, ये ऐसे ही रिप्रेजेंटेशन है यहाँ पे, तो ये एक्स और गेट को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो यानी कि ये एक्स और गेट एस वन। ये अगर यहाँ पे नॉट गेट से अप्लाई करें और W plus X OR gate S one को बार के साथ यहाँ पे अप्लाई करें, यानी कि नॉट गेट को बार कर देगा तो ए हो जाता है एक्स नॉर गेट, यानी W X NOR gate S one, यानी कि एक्स और गेट का बार करे तो एक्स नॉर गेट मिलता है, बस इतना आप याद रखिएगा। तो एस वन, अब क्या होगा, एस टू अगर हम अप्लाई करते हैं, एस टू बार अप्लाई करते हैं यानी जीरो, तो आउटपुट क्या मिलेगा, पी का बार, यानी कि ये पी इसको माना है हमने into S two, sorry P as it is मिलेगा और एस टू का बार मिलेगा। प्लस अगर हम वन अप्लाई करते हैं तो एस टू अप्लाई करते हैं यानी वन कंट्रोल सिग्नल, तो ये हो जाएगा यहाँ पे एस टू और यहाँ पे मिल जाएगा आपका सेकेंड इनपुट को सेलेक्ट करेगा, यानी कि आ, मिल जाएगा पी का बार। तो यहाँ पे भी देखिए आप पी एस टू का बार, एस टू पी का बार, तो यहाँ भी पी एक्स और एस टू हो गया और अपने आप में पी डब्ल्यू डब्ल्यू एक्स और एस है, इसके साथ एक्स और एस टू का है। अब इसको आप एक्सपेंड कीजिएगा तो आपको एक आंसर आएगा, जो कि आंसर नहीं आएगा, ये ऑप्शन सीधे दिए हुए थे एग्जाम में। मैं अब आपको क्वेश्चन बैंक से आंसर देख के बता देता हूँ। हाँ जी, ये ही सेम टू सेम आपका ऑप्शन में दिया हुआ था, ये ऑप्शन नंबर डी में था ये, और यही आपका आंसर हो जाएगा। ये देखिए, ये आपका क्वेश्चन पूछे गए हैं GATE 2014 में और सेट नंबर फोर में पूछा गया था ये। ये एट इंटू वन multiplexer दिया है, ये आई नॉट है, ये आई वन है, ये आई टू है, ये आई थ्री है, ऐसे दिया हुआ है एट सेवन, आई सेवन तक। और इनपुट के रूप में दिया हुआ है आपका zero D zero D zero zero one zero और आपका कंट्रोल सिग्नल दिया हुआ है ए बी सी। तो आपको पता है इसका आउटपुट आपको कैसे निकालना है। सबसे पहले आप अगर ये वन को सेलेक्ट करते हैं तो आपको पता है ए बी सी और वन ए बार और डी आपका सिलेक्शन होगा, प्लस अगर ये जीरो वन टू थ्री को सेलेक्ट करते हैं तो थ्री के लिए आपको ए बी सी और थ्री को सेलेक्ट करना होगा तो ऐसे, ठीक, तो ए बी सी और डी यहाँ भी मिल जाएगा। एक ऐसे zero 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 one one zero one zero, ये हो जाता है जीरो वन वन, ऐसे कंट्रोल सिग्नल सिग्नल देते जाते हैं। ये सब मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर में बता दिया है और आपको मुझे लग रहा है आप हैबिचुअल हो गए होंगे इसका। और उसके बाद आप यहाँ पे सिक्स पे वन है तो यानी कि ए सिक्स कब आएगा, और सिक्स कंट्रोल सिग्नल देंगे आप वन वन जीरो, हाँ ठीक, ए बी सी का बार इंटू वन। इसको आप मिनिमाइज कर लीजिएगा, बी सी ऐसे इसमें कॉमन करके आप बना लीजिएगा, ठीक है। इस लेक्चर में हम यहीं तक रहने देते हैं। आपका Multiplexer का जितने भी GATE में आए हुए क्वेश्चन थे उसको मैंने डिस्कस कर दिया है, लेंगे। और आपके पास फिर भी दिक्कत होता है GATE Questions में तो आप कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन और ईयर के साथ आप मेंशन कर दीजिएगा, मैं उस क्वेश्चन को जरूर आपके लिए करा। Please like and share this video and don't forget to subscribe to our channel for more updates. अगर आप Myacademy के व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो seven five zero three three zero four one eight two पर ऐड मी टाइप करके सेंड कीजिए। इसका फायदा यह होगा कि Myacademy के सभी Video का लिंक आपके व्हाट्सएप पे मिल जाएगा। Thanks for watching.